दोस्तों, आप लोगों ने बॉलीवुड इंडस्ट्री की बहुत सी अभिनेत्रियों को देखा होगा। वो अपनी खूबसूरती से लाखों दिलों पर राज करती हुई नजर आती है और उनके अभिनय के साथ साथ इनकी खूबसूरती को भी दर्शक बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। ऐसे ही एक खूबसूरत अभिनेत्री हैं Shilpa Shetty, जो नब्बे के दशक की मशहूर अभिनेत्री मानी जाती थी। लेकिन दोस्तों, क्या आप जानते हैं Shilpa Shetty आज कहाँ है, क्या करती है और कैसे दिखती है? अगर आप ये सभी बातें जानना चाहते हो तो हमारे वीडियो के एंड तक बने रहें। साथ ही Shilpa Shetty के शानदार अभिनय के लिए आप हमारे वीडियो को लाइक करना ना भूलें। दोस्तों, Shilpa Shetty का जन्म आठ जून उन्नीस सौ पचहत्तर को मुंबई में हुआ। इन्होंने अपने करियर की शुरुआत मॉडलिंग से की, जहां इनको खास पहचान हासिल हुई। तभी इन्होंने Baazigar फिल्म से बॉलीवुड इंडस्ट्री में कदम रखा, जिसमें इनके अभिनय को काफी ज्यादा पसंद किया गया और इनकी पहली ही फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सुपर डुपर हिट साबित हो गई। इस फिल्म के बाद बॉलीवुड का हर डायरेक्टर Shilpa Shetty के साथ काम करना चाहता था। इस फिल्म में Shilpa Shetty के अलावा काजोल और शाहरुख खान लीड रोल में नजर आए थे। पहली बार शाहरुख खान को इस फिल्म में नेगेटिव रोल निभाते हुए देखा गया। ये फिल्म न केवल Shilpa Shetty की सुपरहिट फिल्म थी, बल्कि इस फिल्म को शाहरुख खान का भी टर्निंग पॉइंट माना जाता है। इस फिल्म के बाद शाहरुख खान की पूरी लाइफ बदल गई। तो वहीं Shilpa Shetty इस फिल्म के अलावा आओ प्यार करें में भी नजर आई, लेकिन ये फिल्म कुछ खास कमाल नहीं दिखा पाई। जिसके बाद Shilpa Shetty ने अनिल कपूर के साथ रिश्ते में काम किया, जो काफी बड़ी हिट साबित हुई। इसके अलावा इनको मैं खिलाड़ी तू अनाड़ी, आग, शादी करके फंस गया यार जैसी फिल्मों में देखा गया, जिसमें इनके अभिनय को काफी पसंद किया गया। इनकी जोड़ी फिल्मों में सबसे ज्यादा अक्षय कुमार के साथ पसंद की गई और अक्षय कुमार के साथ इनकी फिल्म धड़कन अब तक की सबसे बड़ी हिट फिल्म साबित हुई और आज भी इनको इसी फिल्म के जरिए याद किया जाता है। इस फिल्म में Shilpa Shetty के अलावा अक्षय कुमार, सुनील शेट्टी भी लीड रोल में नजर आए थे। ये फिल्म आज भी दर्शकों की फेवरेट फिल्म बनी हुई है। साथ ही दर्शकों ने इनकी जोड़ी अक्षय कुमार के साथ खूब पसंद की, तो वहीं अक्षय कुमार के साथ इनका अफेयर भी खूब चला। लेकिन Shilpa Shetty अक्षय कुमार से कभी भी शादी नहीं कर पाई और बहुत जल्द इनका ये रिलेशनशिप खत्म हो गया। साल दो हज़ार दस में Shilpa Shetty की आखिरी फिल्म the desire आई, लेकिन इनकी आखिरी फिल्म सुपर डुपर फ्लॉप साबित हो गई और अक्षय कुमार से धोखा खाने के बाद Shilpa Shetty ने राज कुंद्रा से शादी कर ली। शादी के बाद Shilpa Shetty ने बॉलीवुड इंडस्ट्री से दूरियां बना ली, लेकिन Shilpa Shetty की खूबसूरती आज भी देखने लायक है। आज भी खूबसूरती के मामले में ये बड़ी से बड़ी अभिनेत्रियों को टक्कर दे देती है और आज इनको टीवी इंडस्ट्री के रियलिटी शो में जज बने हुए देखा जाता है, जिसमें वो जज की कुर्सी संभाले हुए नजर आ रही है। तो दोस्तों, आप सभी को Shilpa Shetty का अभिनय किस फिल्म में सबसे ज्यादा पसंद आया, आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए ना। साथ ही बॉलीवुड से जुड़ी और भी खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा।